अगर आप भी गर्मियों में बोर हो रहे हैं तो आइए शुरू करते हैं Butterscotch ice-cream बनाना। उसके बाद मिल के लेंगे गर्मी का आनंद। Butterscotch ice-cream बनाने के लिए हमने यहाँ पर 100 ग्राम खड़ी चीनी लिया है फ्रेंड्स। आप चाहें तो शक्कर भी ले सकते हैं, वो आपकी चॉइस है, जो आपके घर में अवेलेबल हो आप उसको ले सकते हैं। सबसे पहले गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रख देना है और लगातार हाथों को चलाते रहना है। 15 से 20 मिनट बाद आप देखेंगे कि सारी चीनी मेल्ट हो जाएगी। अभी देखिए मुश्किल से 5 मिनट हुआ है, सारी चीनी मेल्ट होना शुरू हो गई है। अब आप देखिए फाइनली हमने सारी चीनी को मेल्ट कर लिया है। आपको भी बिल्कुल इतना ही मेल्ट कर लेना है। उसके बाद हमें डालना है 2 इंच बटर का टुकड़ा। फ्रेंड्स, बटर का टुकड़ा डालने से हमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर मिलता है। जब हम कैरेमल क्रंच बना करके रेडी होंगे तो बिल्कुल पकड़ ही नहीं पाएंगे कि हमने होममेड कैरेमल क्रंच रेडी किया है। नेक्स्ट हमने डालना है आलमंड, यानी कि बड़ा वाला बादाम। आप चाहें तो इसकी जगह काजू भी यूज कर सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। हमने थोड़े बड़े पीसेस में आलमंड को कट कर लिया है और गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब इन सभी को मिक्स करें। फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम आपको ओपन नहीं रखना है, नहीं तो आपकी आलमंड भी जल जाएगी और बटर भी जल जाएगा। इन सभी को मिक्स करें और एक प्लेट में बटर लगाकर पहले से रेडी कर लें। हमने रेडी कर लिया है। अब सारे बैटर को इस प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। अब टैप टैप करके सारे बैटर को पूरे प्लेट में फैला लें। 2 से 3 घंटे के लिए ऐसे नॉर्मल टेम्परेचर पर इसको छोड़ दें ताकि ये जम जाए। तब तक हम आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। हमने यहाँ पर फ्रेश अमूल cream लिया है फ्रेंड्स, आपको भी फ्रेश अमूल cream का ही यूज करना है। बिल्कुल आसानी से मार्केट में आपको मिल जाएगा। इसको हम ओपन करके एक बाउल में पूरा डाल करके बीट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको बीट करने के लिए बीटर की हेल्प लेनी पड़ेगी। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाती हूँ। देखिए, बिल्कुल फ्रेश अमूल cream है। अब हमने इसको करना है बीट। बहुत ही सावधानी से बीट करें फ्रेंड्स, क्योंकि एक बार ऐसा हुआ था कि सारा व्हिप cream मेरे ही ऊपर आ गया था। ठीक है, अब हमने इसमें डालना है 50 ग्राम शक्कर और 50 ग्राम लिया है Butterscotch कस्टर्ड पाउडर। अब इन सभी को करना है अच्छे से बीट, ताकि आपस में सभी अच्छे से मिक्स हो सकें। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने अच्छे से बीट कर लिया है। इधर हम कैरेमल क्रंच को भी देख लेते हैं। वाओ, हमारा कैरेमल क्रंच भी सूख चुका है। अब इसको आपस में अच्छे से जल्दी से छुड़ा लें। अगर नहीं छूट रहा है फ्रेंड्स तो हल्का सा नाइफ़ की सहायता से छुड़ाएं। बहुत बढ़िया से पूरा प्लेट निकल जाएगा अच्छे से। ये देखिए, पूरा अच्छे से निकल गया है। अब इसको आपस में हाथ से तोड़ लें। आप इसकी आवाज़ सुनिए कितना क्रंची है। फ्रेंड्स, अब आप यकीन नहीं मानेंगे कि ये एकदम बिल्कुल मार्केट वाला हमारा कैरेमल क्रंच बन करके रेडी है। अब हम इसको एक प्लास्टिक सीट में ट्रांसफ़र करते हैं और ऊपर से इसको किसी भारी चीज़ से ठोक देते हैं, जिससे इसके थोड़े छोटे-छोटे पार्ट हो जाएं और हम इसको icecream में डाल सकें। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल फाइनली कैरेमल क्रंच हमारा बन करके रेडी हो गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। नेक्स्ट प्रोसेस में हमने जो सारा मिश्रण तैयार किया था, ऊपर से कैरेमल क्रंच को डाल दें। अब इसको एक प्लास्टिक के बाउल में या डब्बे में आप शिफ्ट कर दें। ऊपर से और कैरेमल क्रंच डाल दें और इसको फ्रीजिंग होने के लिए 6 से 7 घंटे के लिए फ्रिज में डाल दें। अब फ्रिज को आपको बिल्कुल भी ओपन नहीं करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने फ्रिज में डाल दिया है। अब मैं आपको 6 से 7 घंटे बाद दिखाऊंगी कि हमारा icecream कैसा बन करके रेडी हुआ। जस्ट वाओ, कितना सुपर टेस्टी हमारा icecream बन करके रेडी है। ये है हमारा Butterscotch ice-cream. फ्रेंड, अब ठंडा ठंडा icecream खाएं और गर्मी का आनंद लें। फिर मिलेंगे।